इधर हन्मानगड के रावतसर में भी कोरोना के चलते अपने घर तक नहीं पहुंचे मजदूरों और अन्य लोगों के लिए प्रशासन ने पहल की रावतसर में प्रशासन की ओर से एक बस को पंजाब के लिए रवाना किया गया इस दोरान बस सवार 40 लोगों को तैसिल कार्याले के सामने खाना भी खिलाया गया प्रशासन की ओर से इन यात्रियों का चेक अप कर इने रवाना किया गया स्रीकृष्ण बस सर्विस के मालिक दीप सिंग चोहान इन यात्रियों को पंजाब तक निशुल्क छोड़ कर आ रहे हैं किया और उन लोगों के खाने की खाने पीने की वेस्ता की गई और उनके लिए दीप जी रठोड है दीप जी चोहान है उन्होंने अपनी नीशुल्क बस की सेवाई जी पुलुक पराई और हम उन्हें उस बस से उनके गंतवे स्थान तक पहुंचा रहे हैं और और वी कोई कि अगर आएंगे इस तरह तो उसके लिए भी हम वेस्ता करेंगे